Hello everyone, how are you? I am Surendra Kumar, lecturer in English. आपका 11th क्लास की Poem A Photograph की comprehension के पार्ट में स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट्स, इस सेशन को हम बहुत अच्छे से समझने वाले हैं और आप एक नया एक अनुभव यहाँ पर महसूस करेंगे। अभी तक 10th क्लास में आप जिस तरह से comprehension को अटेम्प्ट किया करते, वहाँ से अब थोड़ा सा हम अलग हटके कोशिश करेंगे, एक प्रयास करेंगे कि किस तरह से हमें comprehension को अटेम्प्ट करना चाहिए। और हमारी जो पोएम है A Photograph, इसके जो पोएट हैं शेरले टॉलसन, शेरले टॉलसन हैं। तो चलिए इस पोएम को देखते हैं कि comprehension हम इसकी कैसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। एक बात और स्टूडेंट्स, इस पोएम के जो मेन मेन पॉइंट्स हैं वो भी मैं आपको साथ के साथ बताता चलूँगा, तो आप पोएम को साथ-साथ समझने का प्रयास भी करें। स्टेंजा 1, <clears throat> तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं आपको स्टेंजा 1 पढ़ के सुनाता हूँ। The cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling, each one holding one of my mother's hands, and she the big girl, some 12 years or so. All three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera. A sweet face, my mother's, that was before I was born, and the sea, which appears to have changed less, washed their terribly transient feet. तो स्टूडेंट, पहले आप अपनी टेक्स्ट बुक में इस पैसेज को, इस स्टेंजा को पढ़ेंगे। ये स्टेंजा आपको अपनी बुक से पढ़ना चाहिए क्योंकि टेक्स्ट बुक को आप रिप्लेस नहीं कर सकते, टेक्स्ट बुक को आपको कभी छोड़ना नहीं है। तो जब भी आप comprehension अटेम्प्ट करेंगे तो आप पहले उस स्टेंजा को पढ़िए जिस स्टेंजा को आप करने वाले हैं। ये पहला पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो बनेगा वो क्या बनेगा पोएम से? Name the poem and the poet. Oblique मैंने पोएटेस लिखा है क्योंकि हमारी जो पोएटेस क्यों लिखते हैं, फीमेल अगर है तो हम पोएटेस बोलते हैं। तो आप पोएट वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपकी सुविधा के लिए मैंने दोनों वर्ड्स को यूज़ किया है और आगे भी मैं पोएट या पोएटेस कुछ भी यूज़ करूँगा। तो आपको मेन चीज़ ये समझनी है कि हमें आंसर कैसे देना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आंसर कंप्लीट सेंटेंस में जाएगा। You have to answer in complete sentence. केवल पोएम का नाम लिखने से या पोएट का नाम लिखने से आपका आंसर कंप्लीट नहीं होगा। तो हमारा पहला आंसर देखते हैं। The name of the poem is A Photograph.
A photograph. And the name of the poet is Shirley Toulson. Shirley Toulson. ये लिखने का तरीका है, इसको आप बहुत अच्छे से सीख लीजिए। इसके साथ स्टूडेंट्स एक बात और, अपने क्वेश्चन खुद बनाना भी सीखिए। मैं आंसर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ जब आप पढ़ते हैं किसी भी चीज़ को तो उसके बारे में क्वेश्चन अपने मन में बनाइए ताकि आंसर भी आप देते चलें। आप, आप हिंदी की कहानी पढ़ रहे हैं तो आप हिंदी की जब कहानी पढ़ते हैं तो वहाँ प्रश्न पूछिए अपने आप से, ये कौन है, इसका क्या रोल है। तो इस टाइप से जैसे हम यहाँ क्वेश्चन कर रहे हैं, जैसे हमने पहला क्वेश्चन ये जनरल क्वेश्चन है, name the poem and the poet. अब देखिए second question, whose photograph has been referred to here in the poem. अब किसके फोटोग्राफ की बात हो रही है? पोएटेस की मदर का फोटोग्राफ है, तो the photograph of poetess's mother has been referred to here in the poem. यानी आपको पता होना चाहिए किसका फोटोग्राफ है। क्वेश्चन नंबर तीन, how many girls were there in the photograph. अब उस जो फोटोग्राफ लगा हुआ है उसमें कितनी गर्ल्स हैं? अब सोचिए ये आंसर आपको कहाँ मिल सकता है। मैं अगेन अपनी टेक्स्ट बुक अपने आगे खुली रखेंगे, मेरी बात प्लीज़ ध्यान से सुनिए। टेक्स्ट बुक को आप आगे खोल लीजिए तो आपको हमेशा सारी चीज़ें याद रहेंगी। क्वेश्चन था how many girls were there in the photograph. मैं पहली दो लाइनें पढ़ता हूँ, देखते हैं आप आंसर ढूंढ पाते हैं या नहीं ढूंढ पाते हैं। The cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling. Two girl cousins, क्या वो दो थी? यानी उसके साथ टू गर्ल कजन्स थी उसकी मदर के साथ, तो there were three girls in the photograph. There were three girls in the photograph. ये पूरी पोएम से भी आप अंदाज़ा लगाओगे, आगे जाके उनके नाम भी आएंगे, तो इसलिए पोएम आप जो है थर्ड लाइन, जिस तरह मैं बताऊं, थर्ड लाइन देखिए आप, each one holding one of my mother's hands. आप कहता है ईच वन, आप तीसरी लाइन देखेंगे तो ईच वन यानी वो जो दोनों गर्ल्स हैं holding one of my mother's hands and she the big girl, यानी अब बिग गर्ल की बात आ गई। अगला क्वेश्चन भी यही हो गया, who was the big girl referred to in the poem. कौन है big girl? And she the big girl. Who is the big girl then? Poet's his mother, यानी her mother is the big girl in the poem.
Fifth question, where did the girls go for paddling and why? देखिए इसके दो पार्ट हैं। Where, where means place. Where did the girls go for paddling, कहाँ गई, कहाँ गई? पोएम में ढूंढिए, फर्स्ट स्टेंजा पढ़िए, हाँ उसमें देखिए कहाँ है, लास्ट लाइन जाएंगे। And the sea which appears to have changed less washed their terribly transient feet. तो अंदाजा आप क्या लगाएंगे? The girls went for paddling to the sea beach, sea shore. Sea shore को बीच भी कहा जाता है, B E A C H. वहाँ क्यों गई थी, वाई क्यों गई थी? They were there on a picnic, they went there on a picnic. Picnic मनाने के लिए वो वहाँ पर गई थी सी शोर पे। What was the age of the big girl? Some 12 years or so. She was about 12 years, लगभग 12 साल के आसपास एज थी। Who was the cameraman there? आप लाइन देखिए, आप ऊपर की चार लाइनें छोड़ें, फिफ्थ लाइन में देखिए, all three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera. तो कैमरामैन कौन है? Was their uncle. Next है explain to smile through their hair. अब ये लाइन देखिए, all three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera. इसका लाइन का मीनिंग क्या हो सकता है, क्या सोच सकते हो आप? To smile through their hair. अब सी के अगर आप देखिए इमेजिनेशन करें, आप समुद्र के किनारे खड़े हैं या आपने समुद्र के किनारे लोगों की पिक्चर्स देखी हो खड़े हुए, तो वहाँ क्या चीज़ विशेष होती है? हवा तेज़ चल रही होती है और तेज़ हवा से क्या होता है कि जो बाल हैं वो चेहरे पर गिर जाते हैं। और जब बाल चेहरे पर गिरते हैं और आप हंस रहे हैं, आप फ़ोटो खिंचवा रहे हैं, फ़ोटो के लिए आप स्टिल हैं, साइलेंट हैं, और अचानक हवा आई और बाल आपके जो है चेहरे पर बिखर गए, तो क्या जो शब्द यूज़ किए गए हैं वो यही वर्ड्स हैं। It means that the wind had scattered their hair on their face and they were smiling for the photograph to be taken. तो जिस समय फोटोग्राफ के लिए स्माइल कर रही थी तो तेज हवा ने उनके बालों को उनके चेहरे पर जो है हवा ने बालों को चेहरे पर गिरा दिया। तो इस तरह से आप इनको जो है फाइंड आउट करें। How had the poetess described her mother's face?
लाइन देखिए, at the uncle with the camera के बाद a sweet face, a sweet face. तो the poets, poetess had described her mother's face as sweet. When was the photograph taken? बताओ उसमें एज कहाँ पर है, आप एज ढूंढ सकते हैं। The photograph was taken before the poetess was born. Before the poetess was born. My mother's, that was before I was born. यानी अगर आप बुक अपने साथ रखेंगे और जैसे मैं लाइन बोल रहा हूँ उन्हीं लाइंस को आप वहाँ पर तलाश कर लेंगे तो आप ये सोचिए कि आपकी पोएम का पार्ट लगभग लगभग कंप्लीट हो गया है। सेकंड स्टेंजा पे चलते हैं। Some 20-30 years later she would laugh at the snapshot. See Betty and Dolly, she would say, and look how they dressed us for the beach. The sea holiday was her past, mine is her laughter, both wry with the labored ease of loss. बहुत खूबसूरत लाइनें हैं और इसमें हम आगे जाके बहुत कुछ और भी, आ, हटके समझने वाले हैं। तो पहले समझिए कि some 20-30 years later she would laugh at the snapshot. अब who would laugh at the snapshot? मैं क्वेश्चन को ये भी कह सकता था कि who is she? The mother would laugh at the snapshot. आप पोएट्स मदर कह सकते हैं या आप द मदर भी यूज कर सकते हैं, ये आपकी विश है। What did she remember? क्या चीज याद रखती आती थी उसको? She used to remember her sea holiday. What did she say about the snapshot? Snapshot के बारे में वो क्या कहती थी? She always remembered the dresses and the way they all were dressed for the holiday. उसे वो ड्रेस हमेशा याद आती थी जो ड्रेस उस समय पहनाई थी। बेटी और डोली को देख के क्या कहती थी? ये लाइन देखिए, सेकंड लाइन सेकंड स्टेंजा में, see Betty and Dolly she would say, and look how they dressed us for the beach. How they dressed us for the beach. Us means उन सभी को, उन तीनों गर्ल्स को किस तरह से सी हॉलीडे के लिए ड्रेस पहनाई गई थी, तैयार किया गया था, तो वो उस तरीके को भी याद करती है। How many years have passed since the photograph was taken? कितना टाइम हो गया है? 20 और 30 years have passed since the photograph was taken. Second stanza first line को ध्यान से पढ़ें। Who were Betty and Dolly?
अगर ये आप फर्स्ट स्टैंजा में ही ध्यान कर लेते तो शब्द याद हो जाता। Betty and Dolly were her mother's cousins, उसकी कज़न है। आप कज़न सिस्टर बोलते हैं जनरली, बट कज़न कहने से ही अपने आप में क्लियर है। What is the poet's past? अब देखिए दोनों के लिए पास्ट है। पोएट के लिए क्या पास्ट है? The laughter of her mother. और मदर के लिए क्या पास्ट है? वो सी हॉलीडे, जब वो गई थी, यानी मदर के लिए सी हॉलीडे पास्ट था, और आज पोएट के लिए क्या पास्ट है? उसकी मदर की जो लाफ्टर थी वो आज उसके लिए पास्ट हो गई है। What was her mother's past? हम जिक्र कर चुके हैं, the sea holiday was her mother's past. Explain the line. देखिए लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, both wry with the laboured ease of loss. इसको आप एज it is याद कर लीजिए और इसको समझ लीजिएगा। मैं इसको समझाने के लिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लूँगा, तो आप उस चीज़ को समझने का प्रयास करें जो इसका आधार है, जो इसके मूल के अंदर है। पहले समझिए क्या लिखा है। Time changes with every passing moment, ये तो आपको पता है। हम हर पल समय बीत रहा है, समय बढ़ रहा है, समय आगे जा रहा है, समय हमारे पास नहीं है, हमारे कंट्रोल में नहीं है, वो निकलता जा रहा है। We all leave behind our loved ones, और हम अपने जो प्रिय हैं उनको पीछे छोड़ते चलते हैं। And happiest moments and all things, और जो हमारे हैप्पीएस्ट मोमेंट्स हैं, बाकी चीज़ें हैं, वो सब पीछे छूटती चली जाती हैं बीतते समय के साथ। जैसे आपके, आपको कहीं ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं, आप अपनी टेंथ क्लास के फ्रेंड्स को याद कीजिए। हो सकता है इस साल आप अपने पाँच से दस फ्रेंड्स को पीछे छोड़ आई हों। आप इलेवेंथ में आ गए, वो टेंथ में ही रह गए, दो स्टूडेंट हैं, तो आपके फ्रेंड्स कुछ पीछे आप छूट गए, ट्वेल्थ जाते जाते कुछ और छूट जाएँगे, ट्वेल्थ पास करते करते कुछ और छूट जाएँगे। तो कहने का अभिप्राय क्या है कि with the change of time हमारे खास दोस्त, हमारी वो मुस्कुराहट, हमारे हैप्पीएस्ट मोमेंट्स, बाकी चीज़ें पीछे छूटती चली जाती हैं। आपकी भी हैं, मेरी भी हैं, हम सब की हैं, हमारे पेरेंट्स की भी हैं, तो सब पीछे छूटता चला जाता है। इसी तरह से similarly both the poet and her mother have their own past, दोनों का अपना अपना पास्ट है, एंड हैप्पीएस्ट मोमेंट्स है दोनों के, और वो दोनों के जा चुके हैं। क्यों? क्योंकि पोएट, पोएट की जो मदर है वो उसकी डेथ हो चुकी है।
तो वो भी चली गई, तो उसकी मेमोरीज अब पोएट के मन में है, और जो फोटोग्राफ की मेमोरीज उसकी मदर के साथ वो चली ही गई है। तो with the passage of time we try to forget all that had left behind. जो पीछे छूट गया है हम उसे बीतते समय के साथ ये कोशिश करते हैं कि हम उसे भी भूल जाएँ। सभी कोशिश करते हैं। जो लोग याद रखने की ज़्यादा कोशिश करते हैं तो वो लोग जनरली आप ये सोचिए कि मानसिक तौर पर बीमार भी हो जाते हैं। इसीलिए कहावत भी बनी है, time is a great healer. यानी जैसे जैसे समय बीतता जाएगा वो जो इंटेंसिटी है, चाहे सुख की है चाहे दुख की है, वो इंटेंसिटी कम होती जाएगी। सपोज कीजिए आपने टेंथ क्लास में 99% मार्क्स लिए, आप बहुत खुश थे। जब रिजल्ट आया तो आपके जो खुशी का जो है ना पैमाना वो बहुत बुरी तरह से छलक रहा था। आप सोचिए कि 4 दिन, 5 दिन, 10 दिन के बाद क्या वो जो रिजल्ट क्लिक करने के बाद जो खुशी थी, क्या वही खुशी 5 दिन बाद है? यस, यही चीज़ सोचने की। छोटे-छोटे एपिसोड होते हैं लाइफ में जिनसे हम ये अंदाज़ा लगाएँ कि समय कैसे प्रभावित करता है हमको, टाइम कैसे हमें आगे लेकर जाता है, क्यों वो इंटेंसिटी है वो 5 दिन बाद ख़त्म हो जाएगी। आप सपोज करिए आपके किसी बहुत खास प्रियजन की जो इस दुनिया में अचानक नहीं रहे, क्या 10, 15, 20, 25 दिन, महीने बाद चलिए बात करते हैं क्योंकि दुख को जाने में टाइम लगता है, तो क्या महीने बाद भी वही इंटेंसिटी है जो उस पहले दिन पे थी? तो टाइम जो है विद पासिंग एवरी मोमेंट, ये हमारे जो जब हमें दूर लेकर जाता है तो धीरे-धीरे हम भूलने का प्रयास करना शुरू कर देते हैं। Stanza 3. Now she has been dead nearly as many years as that girl lived, and of this circumstance there is nothing to say at all. It's silence silences. Again, who is she? She has been dead. Who is dead? Question है, who is dead? अब इसमें किसकी बात हो रही है? पोएट्स की पोएट की मदर की। Poet's his mother is dead. तो the poet's mother is she referred to in the first line of this stanza. What has been said about her? क्या कहा है? She has been dead. What is the circumstance mentioned here? Circumstance क्या है? Death of her mother. तो यानी क्वेश्चन जो है एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होते हैं। आपको अपना दिमाग अप्लाई करना पड़ेगा, आपको अपनी बात कहनी पड़ेगी, आपको ये सोचना पड़ेगा कि मैं क्या पढ़ रही हूँ, क्या पढ़ रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, मैं क्या कर रही हूँ। आप जैसे जैसे उसमें इनग्रॉस होते जाएँगे, उसको ध्यान से पढ़ते जाएँगे, आपके सभी जो आंसर हैं वो आपको मिलते जाएँगे। जब आप पेपर में आंसर अटेम्प्ट कर रहे होंगे तो आपको पता होगा आप क्या चीज़ समझ रहे हैं, क्या पूछा जा रहा है आपसे।
चलिए कुछ टेक्सचुअल क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। What does the word cardboard denote in the poem? अब देखिए इस पोएम की जो बेस है वो कार्डबोर्ड है, तो ये वर्ड क्या डिनोट करता है पोएम के अंदर? फोटोग्राफ को डिनोट करता है। ये किसको डिनोट करता है? फोटोग्राफ को। The word cardboard denotes a photograph. उस फोटोग्राफ में कितनी फिगर हैं? कितने हैं? थ्री। कौन कौन? पोएट की मदर और उसकी दो गर्ल कज़न। उनके नाम क्या है? बेटी एंड डोली। तो आप ऐसे करते जाएँगे तो आप सोचिए कि आपको सारा कंटेंट पता है, और जब कंटेंट पता है तो कोई क्वेश्चन आपके लिए मुश्किल नहीं है। Why has this word cardboard been used? इस वर्ड को का यूज क्यों किया गया? The word cardboard has been used to show the sense of past. Past की एक सेंस बताई है। हम आप फोटोग्राफ लेते हैं, आपका आजकल तो कैमरा बहुत इजीली अवेलेबल है ना, आप अपने व्हाट्सएप को, फेसबुक को, नए नए आप तरीके से अपने आप को आप फ़ोटो खींचते रहते हैं। आजकल फ़ोटो आपके फ़ोन की मेमोरी में, आप कई बार जब बैठते हैं, मान लो पाँच साल बाद आप उन फ़ोटोज़ को देखें तो सेम बात वही है कि पहले हम जब हम छोटे थे तो हम हमारे टाइम में फ़ोटो लिए जाते थे और वो फ़ोटो एक कार्डबोर्ड पे लगा के और उन्हें हम कमरे में लगा दिया करते, तो वो रिमेम्बरेंस होती थी। वो बताते थे कि हम उस समय ऐसे थे, तो सेंस ऑफ पास्ट है वो। Generally we paste photographs on a cardboard for displaying on the walls और keeping them in an album. या शादियों की एल्बम बनती है, आप कहीं छुट्टी मनाने गए थे, आपने फ़ोटो खिंचवाए, फिर आपने फ़ोटोज़ अपने या तो अपने कार्ड में अपलोड कर लिए या एल्बम बनवा ली उनकी। तो इस तरह से ये हमारी मेमोरी में बने रहते हैं, हमारे पास्ट को शो करते हैं। What has the camera captured? अब उस कैमरे ने क्या कैप्चर किया था? मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ जब मैंने फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर रहा था। Three girl cousins holding one another's hands and standing at the seashore. They were smiling with their hair on their faces. Same है वही जो हम पीछे कर चुके हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आएँगे, ऐसे ही क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट करना है। What has not changed over the years? चलिए अब हम अब बात करते हैं हम इस दुनिया में क्या चेंज होता है और क्या चेंज नहीं होता। सोच लीजिए क्या चेंज होता है और क्या चेंज नहीं होता।
हम आज अपने आप पर बहुत घमंड करते हैं। मेरे पास इतना पैसा, मैं इतना सुंदर, मैं मैं बहुत स्मार्ट, मैं बहुत बढ़िया, मैं बहुत अच्छा। हम घमंड करते हैं अपने आप पर, और उस घमंड में हम दूसरों के साथ बड़ी हीनता का व्यवहार करते हैं। मैं बहुत इंटेलिजेंट, मेरा ये समय के साथ साथ ये सब चीज़ें नष्ट होने वाली हैं। आपकी फिजिकल ब्यूटी, आपके पैसा, आपका रुतबा, ये समय के साथ साथ ये चीज़ें ख़त्म होने वाली होती हैं। जो बहुत मेहनत करते हैं, जो ज़मीन से जुड़े होते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, वो लोग उसको बनाए रखते हैं और उससे आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। लेकिन जनरली जब घमंड आता है तो इंसान गलतियां करता है और जो गलतियों के साथ साथ ये चीज़ें आपके जीवन से हट जाती हैं। लेकिन नेचर, प्रकृति, वो परमानेंट है, वो कभी भी नहीं चेंज होती। प्रकृति की सुंदरता हमेशा सुंदरता ही रहेगी। समुंदर जैसा है वैसा ही रहेगा, पहाड़ पहाड़ जैसे हैं वैसे ही रहेंगे, सीनिक ब्यूटी जैसी है वो वैसी ही रहेगी। सूर्य का निकलना हमेशा खूबसूरत होता है और वो हमेशा खूबसूरत ही रहेगा। यानी नेचर कभी चेंज नहीं होती। लेकिन क्या चेंज होता है? हमारी ब्यूटी। क्या हमारी एज सेम रहेगी? नहीं। हम 25 साल 26 साल के हो गए, 27, 35 के बाद लगेगा हम ढलने शुरू हो गए, 50 के बाद ऐसे लगेगा जैसे मुंह से दांत भी जा रहे हो। तो ये जो चेंज है, ये आपने इस पोएम के साथ आपने देखना है, आपने महसूस करना है और अपने व्यक्तित्व को उसी चेंज के अनुसार ढालने का प्रयास करना है। ये जो क्वेश्चन आएंगे, अब नेक्स्ट जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो क्वेश्चन इसी बात को लेकर मैंने लिए हैं, टेक्स्ट बुक में भी इसी बात को लेकर लिए गए हैं, ताकि आप जानें समझें कि इस गुजरते समय के साथ हमारी सुंदरता, हमारा पैसा, हमारा रुतबा, वो सब धीरे धीरे ख़त्म होते चले जाते हैं। बचता है तो हमारे गुण, जो गुण हमने धारण किए और जो प्रकृति की सुंदरता है वो बचती है। गुण जब तक हम जिएंगे तब तक रहेंगे, हमारे जाने के बाद वो भी चले जाएंगे। तो द सी शोर, क्वेश्चन तीन, what has not changed over the years? The sea shore where the girls enjoyed their holiday has not changed over the years. तो उस सी शोर से क्या चीज़ चेंज हो गई? अब एक क्वेश्चन है ये, हिंदी में ही, दिमाग में ही सोच लो, कहीं लिखने की जरूरत नहीं है। तो वहां से क्या चीज़ चेंज हो गई?
यस, वहाँ से चेंज क्या हुआ? वो जो गर्ल कजिन्स वहाँ पर पिकनिक के लिए गई थी, जब वो वहाँ से वापस आ गई तो उसके बाद वो वहाँ नहीं गई, तो वो चेंज हो गया। वो केवल फोटोग्राफ में वो सी हॉलीडे रह गई, उसके बाद वो सी हॉलीडे नहीं हुई। Does this suggest something to you? क्या ये चीज़ आपको कुछ चीज़ सजेस्ट करती है? यस, मैं अभी आपको बता कर हटाऊं कि नेचर इज परमानेंट, लेकिन आदमी की लाइफ परमानेंट नहीं है। उसे समय प्रभावित करता है और बीतते समय के साथ हम पीछे छूटते चले जाते हैं। The poet's mother laughed at the snapshot. What does this laugh indicate? Her laughter indicates that she remembers all moments of her sea holiday with her cousins. आप कभी भी ना बैठ के अपने पुराने फोटोग्राफ्स को देखिए, कहीं किसी फोटोग्राफ को देख के आप हल्का सा स्माइल करेंगे। आप क्यों स्माइल करेंगे आप मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आप अपने आप को बताइए कि आपको उस फोटो, पर्टिकुलर फोटोग्राफ को देखकर आपके स्माइल क्यों पास हुई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि मैं स्माइल क्यों पास की मैंने उस फोटोग्राफ को देखकर, क्योंकि उससे हमारी कुछ ऐसी मधुर, कैसी अच्छी यादें जुड़ी होती हैं जो फोटोग्राफ देखते ही समझ में आ जाता है, अच्छा ये बात हुई थी उस समय, तो बात याद आती है। जब वो बातें याद आती हैं तो हम स्माइल करते हैं। और कई बार हम कोई, अ, ऐसा है कोई एपिसोड जुड़ा हुआ हो जिससे हमें हंसी आए, तो वैसी भी चीज़ें हैं। तो ये क्या इंडिकेट करता है कि हम रिमेंबर करते हैं उन मोमेंट्स को। जैसे पोएट की मदर को वो रिमेंबर था, वो sea holiday. The memory of that event becomes alive in her mind even after a long gap. और आप 20 साल बाद भी देखेंगे तो आप उस फोटोग्राफ को देखकर हंसेंगे, आपको स्माइल पास हो, क्योंकि वो उस एपिसोड को जैसे ही आप फोटोग्राफ में देखेंगे वो आपको याद आ जाएगा। तो ये पोएम केवल एक पोएम नहीं बची है अब आपके लिए, ये पोएम आपके लिए एक ऐसा असेट है जहां पर आप अपने जीवन को तलाश कर सकते हैं फ़ोटोज़ के माध्यम से। अपने फ़ोटोज़ को देखकर आप अपने दोस्तों को याद करते हैं, आप अपने कज़न्स को, ब्रदर सिस्टर को, आप पेरेंट्स को, ग्रैंड पेरेंट्स को, आप हमेशा के लिए याद कर सकते हैं उन्हें। उनके साथ जुड़ी मीठी यादें आप फोटोग्राफ को देखकर याद कर सकते हैं। आज चाहे वो आपके साथ हैं या नहीं हैं, लेकिन उन्हें देखकर हम हमेशा उन अच्छी यादों को, उन अच्छी बातों को याद करते हैं। फिर वही लाइन मैं दोबारा लेकर आया हूँ आपके लिए, ये मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका हूँ। What is the meaning of the line both wry with the laboured ease of loss, वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, मैं दोबारा इसे नहीं कराऊंगा।
What does this circumstance refer to? Death of poet's mother. Circumstance की बात भी हम ऑलरेडी कर चुके थे, क्योंकि आपको अपने आप को बाहर लेकर आना, आपको जो इनेट एबिलिटी है आपके अंदर, उस एबिलिटी को भी तो आपने बाहर लाना है ना। उस एबिलिटी को बाहर लाने के लिए मैं बहुत सी चीज़ें आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ ताकि आप अपने सोचने के नज़रिए को बदलें। आप सोचना एक, अ, कहते हैं ना सीधी रेखा में, वो तो सोचना ही है, साथ में आप उसके साथ साथ इसी पोएम से इस, इसी तरह के विचारों को आप ढूंढें अपने अंदर और उनका जो है जवाब भी खुद तलाश करें। अब यहाँ पर इस पोएम का मैं मेन सार पे आ रहा हूँ, मेन तत्व पे आ रहा हूँ। तीन स्टेंजा इस पोएम के अंदर और तीनों स्टेंजा तीन डिफरेंट फेजेस को शो करते हैं। वो क्या है? अगर आप फर्स्ट स्टेंजा पढ़ेंगे तो फर्स्ट स्टेंजा क्या बताता है? सी हॉलीडे का जिक्र है वहाँ पे, और कब का जिक्र है? पोएट के पैदा होने से पहले का, यानी जब उसकी मदर 12-13 साल की रही होगी तब का। सेकंड स्टेंजा उसके 20-30 साल बाद, जब उसकी मदर फोटोग्राफ को देखती है और उस सी हॉलीडे को याद करती है। यही है ना। तो आप क्या समझते हैं कि पोएट ने, देखिए लाइनें भी ऐसे बनाई कि एक फेज, दो फेज, तीन फेज नज़र आने लगे हमें, यानी before the birth of the poet ये फर्स्ट फेज है फर्स्ट स्टेंजा में। और उस समय क्या हुआ था? Her mother had gone for a sea holiday with her girl cousins. Second stanza वो हमें 20-30 साल के बाद लेकर जाता है, जहां पर जो उसकी मदर है पोएट्स की, वो looks at the photograph and remembers all moments of her sea holiday and smiles at the photograph. Third phase हमें उस टाइम पर लेकर जाता है, नाउ तो मदर इज डेड। अब फोटोग्राफ को देखती है, रिमेंबर करती है अपनी मदर को, and all her memories with her. Now there is silence and it makes her silent also. क्यों? क्योंकि अब मदर नहीं है तो वो जो स्पेस है वो खाली है, वो साइलेंस है, और ये जो साइलेंस है उसके लाइफ में उसे चुप कर देता है, उसे साइलेंट कर देता है। तो स्टूडेंट्स, होपफुली आपको ये पोएम बहुत पसंद आई होगी और आप इस पोएम के कंटेंट को और comprehension को इस वीडियो के माध्यम से समझ सकते हैं। So thank you everyone for being with me in this session. See you soon.